राधे राधे दोस्तों, बज गए हैं दिन के बारह और मैं सूट कर रही हूँ अभी। तो सुबह मैंने कान्हा को इस तरह भोग लगाया था। दोपहर के बारह बज चुके हैं, अब मैं डैडी को दे रही हूँ खाना। के लिए मैंने एक जार में पके हुए चावल डाले हैं और उसमें डाल रही हूँ सिंपल दाल, जिसे मैंने बाद में तड़का लगाया है। और इसको ग्राइंडर करके हम खिलाएँगे डैडी जी को। आज डैडी जी के बारे में कुछ बातचीत करेंगे आप लोगों के साथ। तो देखिए हम लोग किस तरह से डैडी जी को खाना देते हैं। शाम में मतलब रात का खाना और दिन का खाना डैडी जी दाल और चावल ही खाते हैं। सुबह मॉर्निंग में डैडी जी दूध और ब्रेड खा लेते हैं, बिल्कुल भिगा के, जिसमें हमें दवाई डालनी होती है। और दिन में मैं दवाई नहीं देती हूँ, सुबह का और शाम का दवाई रहता है। और इवनिंग के टाइम में डैडी को चाय के साथ हम लोग देते हैं रस भिगो करके। तो चलिए बाहर चलते हैं और देखते हैं डैडी जी क्या कर रहे हैं। आज डैडी जी की तबीयत थोड़ी हल्की ख़राब है। तो देखिए डैडी जी यहाँ पर सो रहे हैं इस तरह से, सर झुका के इस तरह से सो रहे हैं, ये देखिए। और मैंने जब चेयर निकाली बाहर प्लास्टिक वाली तो डैडी जी को आवाज़ आई और वो उठ गए हैं। आज थोड़े हल्के सुस्त हैं। कल शाम से काफ़ी कफ उन्हें हुई और रात को ग्यारह बजे या साढ़े ग्यारह के आसपास हमें नेबुलाइज करना पड़ा, तब जाके थोड़ा आराम मिला। बाकी कुछ और भी बॉडी में हो रहा होगा, पेन हो रहा होगा, हेडेक हो रहा होगा, बोल तो सकते नहीं हैं, बता नहीं पाते, इसलिए हमें कुछ ज़्यादा पता नहीं चलता है। तो अब खाना खिलाते हैं दोस्तों। ये देखिए बुखार है मुझे लग रहा है, अभी खाना खिलाने के बाद चेक करेंगे। मुंह में कुछ डाले तो एकदम से खाते नहीं हैं, हल्का सा उनके मुंह में रख देते हैं तो उसके बाद फिर वो टेस्ट आएगा मुंह में खाने का तो फिर खा लेते हैं। इसी तरह हमें खिलाना होता है। दोस्तों आप वीडियो में आप लोगों को लगता होगा कि हम लोग बहुत जल्दी डैडी को खाना खिला देते हैं, लेकिन नहीं दोस्तों, आधा घंटा से पौन घंटा के आसपास मुझे खाना खिलाने में लगता है, क्योंकि वो गले से ना अंदर ले नहीं पाते हैं। बहुत धीरे धीरे स्लोली स्लोली खाना खिलाना होता है। और अगर एक भी चावल का दाना मुंह में आ गया तो मुंह बंद कर देते हैं और उसके बाद उस दाने को निकालने के लिए इतनी मशक्क़त करनी पड़ती है। तो इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि दाल चावल बहुत अच्छी तरह से पिसा होना चाहिए। 1958 में डैडी आर्मी में भर्ती हुए थे, उसके बाद 80 में आर्मी से रिटायर हो गए थे। उसके बाद डैडी ने अपनी सेवा बैंक को दी और मेरे शादी से पहले भी डैडी बैंक से रिटायर हो चुके थे। अभी डैडी की एज 86 के करीब है और 8-9 साल से डैडी डायपर में हैं और 14-15 साल से डैडी की याददाश्त जाने लग गई थी। वो घर वालों को धीरे धीरे पता चला कि याददाश्त अब नहीं है कंप्लीट। जो हमें 12 साल तो हो गए हैं कि अब हमने मान लिया था कि डैडी की याददाश्त जा चुकी है।
और उससे पहले क्या करते थे डैडी दिन भर में ऐसे ही बाहर घूमते रहते थे, फिर आते थे, फिर घूमते थे। लेकिन वो क्या हो रहा था, अपना घर भूल रहे थे और वो आते थे फिर कभी कभी तो दो घंटे, एक घंटे में वापस आना, फिर खाना खाना, फिर जाना, फिर आना, फिर खाना, इसी तरह करते थे। और कभी कभी तीन से चार घंटे या पाँच घंटे छः घंटे बाहर रहते थे। फिर बाद बाद में काफ़ी रात तक घर नहीं आते थे, फिर ढूँढने जाना पड़ता था, वो लिफ्ट लेके चले जाते थे। इधर से उधर उधर से इधर, ऐसे ही करते रहते थे और हमको पता ही नहीं चलता था। डैडी ने खाना खाते खाते आज बहुत टाइम लगा दिया। तो मेरे पड़ोस में एक शीतल है, वो उसका, उसके बच्चे और मेरी बेटी एक साथ स्कूल जाते हैं। तो वो अपने बच्चे को लेने आ गए हैं। उनका छोटा बेटा एक बजे जल्दी आ जाता है और मेरे बेटी और उनकी बेटी दो बजे के आसपास आते हैं। तो वो बोल रही हैं कि काफ़ी टाइम हो गया, आपने वीडियो अपलोड नहीं किया है। तो मैं उसे अपने मोबाइल का कैमरा दिखा रही थी कि मेरी बेटी ने ये तोड़ दिया था, जिसके कारण मेरे वीडियो ढीले हो गए। अब वो अपने बेटे को लेके चली गई है। डैडी ने इधर खाना भी खा लिया है। खाना खाते खाते हमें पानी का गिलास साथ में रखना होता है। बीच में कई बार हमें पानी के ऐसे सिप सिप करके देना पड़ता है, क्योंकि डैडी जी गले में कुछ प्रॉब्लम हो गई है शायद, जो तेज़ी से खाना भी नहीं खा पाते और पानी भी नहीं पी पी पाते। तो अब मैं डैडी जी को सुला दूँगी, उसके बाद फिर जो भी काम मेरा होता है दिन का, मुझे वो करना होता है। डैडी जी के चलने में भी अब प्रॉब्लम होने लगी है, बहुत तेज़ी से नहीं चल पाते हैं। बाकी बीमार तो ऐसे कुछ नहीं है, बस याददाश्त है। बाकी बीपी शुगर वगैरह पहले हुआ करता था, वो अब नहीं है। हवा अंदर ना आए इसलिए मम्मी इस तरह खिड़की में कपड़ा लगा देती है। ये बिस्तर वगैरह भी सब मम्मी बना के जाती हैं ताकि दिन में मुझे ज़्यादा दिक्कत ना हो। मैं खाना खिला के सिर्फ डैडी को सुला देती हूँ। अब धीरे धीरे करके मेरे घर वाले भी सब आने लगते हैं, भतीजा आ जाता है, फिर बेटी आ जाती है, मम्मी जी आ जाते हैं, फिर लंच वंच करके फिर मेरी बेटी को थोड़ा टाइम देना होता है। मेरे पास शाम का टाइम में एक या दो घंटे निकल जाते हैं, उसी में मैं अपना डीआईवाई जो भी काम करना है वो कर लेती हूँ। कभी कर पाती हूँ, कभी नहीं कर पाती हूँ। डैडी जी के जितने भी काम हैं, ऐसा नहीं है कि मैं ही कर रही हूँ या मम्मी जी कर रहे हैं, किसी एक को हमने नहीं छोड़ा है। हमारी पूरी फैमिली, हमारे बच्चे सब केयर करते हैं डैडी जी का, उन्हें नहलाना धुलाना और जितना भी काम है हम सब मिल बांट के करते हैं। इसमें हमें दिक्कत भी नहीं आती है। अब मैं डैडी जी के कंबल और रजाई उड़ाने के बाद यहाँ पर कमरे में अंधेरा कर दूँगी ताकि डैडी जी को कोई प्रॉब्लम ना हो। और उसके बाद देखिए मैंने ये आरओ से पानी निकाला था और जो चावल और दाल हम लोग धोते हैं वो सारे पानी को मैं इस तरह स्टोर कर देती हूँ और उसके बाद अपने प्लांट में डालती हूँ, जिससे कि मेरे प्लांट बहुत दिनों तक खिले रहते हैं। को मैं अपने आँगन का कुछ नज़ारा दिखाती हूँ। मेरे आँगन में अभी इस टाइम कौन-कौन से फूल खिले हुए हैं, जिन्हें देखने में, निहारने में बहुत अच्छा लगता है।
ये कुछ रोज़ के प्लांट लिए हुए हैं, इन्हें रिपोर्टिंग करना है। आगे वीडियो में मैं आपको रिपोर्टिंग करके दिखाऊँगी। अब आई हूँ मैं क्यारी में और यहाँ से घास लेके जा रही हूँ गिन्नी पिग के लिए, जैसा कि आप सबने पिछली वीडियो में देखा था। और साथ में लेके जाऊँगी कपड़े सुखाने के लिए। ये कपड़े मॉर्निंग में जो हमने धोए थे वो सुखाए हैं और मैं अभी लेके आई हूँ एक बाल्टी। तो हमारे रोज़ का ये काम रहता है कपड़ों का। ये देखिए गिन्नी पिग मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ प्लांट मैंने लिए थे, उसका रिपोर्टिंग करेंगे। कल मुझे टाइम नहीं मिला दोस्तों, इसलिए मैं आज रिपोर्टिंग कर लूँगी इनका। इसके लिए मैंने ये खाद निकाला है, बर्मी कंपोस्ट। ये मेरी खुद की बनाई हुई खाद है। इन प्लांटों के लिए मैंने नया गमला नहीं लिया है, जो मेरे पास पुराने गमले पड़े हुए थे सीमेंट को, मैं उसी का यूज़ करूँगी। पिछले महीने ये कटिंग लगाई थी फ्लावर की मैंने इस पर, तो अब मैं उसको हटा रही हूँ और उसे बेबी को रखने के लिए बोल रही हूँ। बेबी बोल रही है मुझे भी कैमरे में ले लो प्लीज़। बच्चों को बहुत शौक़ होता है वीडियो में आने का। चार गमले मैंने खाली किए हैं, जो प्लांट मैंने निकालने थे यहाँ से वो मैंने निकाल दिए हैं। इन्हें ज़मीन में लगा दूँगी। ये सदाबहार का पौधा है जो वाइट कलर का है, इसे पूजा में हमें बहुत ज़रूरत होती है इसकी, तो इसलिए मैं मिट्टी में लगा दूँगी। उसके बाद गमले को खाली करने के बाद जितना भी गमले का मिट्टी है उसको मैं बर्मी कंपोस्ट में मिला दूँगी। जब भी हम नए पौधे लें, ज़रूरी नहीं है कि हमें पॉट भी ख़रीदना पड़ेगा। जो कोई इधर उधर आप पॉट देखिए, अगर खाली करना हो तो उसको कर दीजिए और उसी में हम फिर नया प्लांट लगा सकते हैं। हमेशा हम नया प्लांट नहीं खरीद सकते। उसके बाद देखिए मैंने बर्मी कंपोस्ट और मिट्टी का मिक्सचर था वो नीचे से डाल दिया है। उसके बाद मैं इस प्लास्टिक बैग खोल के अलग कर दूँगी और देखूँगी कि मुझे इसका मिट्टी हटाना है कि नहीं। जितना हटाने का ज़रूरत लगे आप हटा सकते हैं। उसके बाद इसके ऊपर हम इस तरह से ये पूरा जो हमने मिट्टी तैयार किया है वो डाल देंगे।
इसी तरह से बारी बारी मैं इन सारे पॉली बैग को हटा दूँगी और उसके बाद इनको इस गमले में लगाती चली जाऊँगी। दोस्तों, मैं एक बात और बताना चाह रही थी। यहाँ देखिए, जो हम ये गुलाब लेते हैं ना, इनके नीचे वाले साइड से एक गुलाब के पत्तों के जैसा एक, एक टहनी निकलती है, एक ब्रांच निकल आता है। वो ना आपके गुलाब को ख़राब कर देगा। वो देखिए कुछ इस तरह से होता है, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। पहले मैं फटाफट से इस वाले रोज़ को लगा दूँ, उसके बाद फिर मैं बताती हूँ कि ये कैसा होता है। मैंने जैसे पहले वाले गुलाब को लगाया था, उसी तरह मैं इस गुलाब को भी लगा दूँगी और मिट्टी को दबा दूँगी। देखिए दोस्तों, अगर हम गुलाब के पत्तों को देखेंगे ना, एक, दो, तीन, चार, पाँच या फिर तीन, इस तरह के लीव्स होते हैं। लेकिन जो ये कांटा होता है ना, ये जो <clears throat> जिस ब्रांच की बात मैं कर रही हूँ, उसमें सेवन लीव्स होते हैं। ये देखिए, अगर आप इसको काउंट करेंगे तो one, two, three, four, five, seven, सात इसमें इस तरह के पत्ते आते हैं। अगर टाइम से आपने इसे नहीं हटाया तो आपके गुलाब को ये ख़राब कर देते हैं। हालाँकि इनमें बहुत सुंदर फूल आता है, गुलाब निकलते हैं। अगर आप पहाड़ों में जाएँगे तो आपको वहाँ जंगलों में इस तरह के गुलाब मिलेंगे, इनमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। जो ओरिजिनल गुलाब होते हैं उन्हें ये ख़त्म कर देते हैं। देखिए, मैंने इस तरह इन्हें लगा के यहाँ रख दिया है और उसके बाद जो मिट्टी में मुझे लगाना था वो भी मैंने लगा दिया है। मैंने ये देखिए यहाँ पर इस तरह से राई की साग उगाई है क्यारी में। तो ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं और इनमें बहुत प्रोटीन होता है। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ बीन्स, देखती हूँ कि ये होते हैं कि नहीं होते हैं। बीन्स लगाने के बाद मैंने आधे जगह में पालक का बीज छिड़क रही हूँ और उसके ऊपर हल्के हाथों से मिट्टी डाल दूँगी और मेरा बर्मी कंपोस्ट खाद। और यहीं पर अपने वीडियो का अंत करती हूँ दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए ताकि मैं आगे भी इसी तरह का वीडियो ला सकूँ। Thank you.